लक्ष्मी चालीसा के पाठ का क्या नियम और समय है? देखो, सिद्ध महापुरुषों के द्वारा लिखा हुआ चालीसा मंत्र स्वरूप होता है, नहीं तो आम व्यक्ति ने भी कहीं चालीसा लिखा है, प्रभु का गुणगान गाया है, श्रद्धा के अनुसार उसका भी फल मिलता है। तो आपने कहा लक्ष्मी चालीसा के पाठ का क्या नियम और क्या समय है। लक्ष्मी चालीसा मैंने किसी सिद्ध महापुरुष के हाथ का लिखा हो ऐसा कहीं देखा नहीं, क्योंकि उसका लिखा भी होता है इसका क्या फल है, कैसे जप करना चाहिए। बाकी भगवान की स्तुति तो कोई भी लिख दे, भगवान की महिमा कोई भी लिखे, उसका गान कर लो। ये प्रमाण भी है शास्त्र का कि भगवान की कीर्ति का गान हो, चाहे वो दोष युक्त कविता भी क्यों ना हो, चाहे दोष युक्त कविता भी क्यों ना हो, यदि उसमें भगवान का गान हुआ है तो उसको जो सुधीजन है अंगीकार करते हैं, उसका अध्ययन करते हैं। और एक कहा कि चाहे कोई कितना भी बड़ा कवि क्यों ना हो, यदि उसने भगवान के गुण नहीं गाए, प्रकृति के गुण गाए, तो उन कविताओं को सुधीजन पढ़ते नहीं है। तो हन लक्ष्मी चालीसा का पाठ का कोई नियम नहीं, सुबह पढ़ो, दोपहर पढ़ो, संध्या पढ़ो, कभी पढ़ो, श्रद्धा ही मुख्य, यही नियम है और कोई नियम नहीं। अगला है, मैं स्त्री हूं, क्या हनुमान चालीसा पढ़ सकती हूं? यदि स्त्री नहीं पढ़ सकती तो गोस्वामी तुलसीदास जी लिख देते, स्त्री जाति ये हनुमान चालीसा ना पढ़े, ऐसा लिख देते ना, लेकिन लिखा है हनुमान चालीसा में, कोई निषेध किया है? हर स्त्री पढ़ सकती है, हमसे पूछने की जरूरत नहीं। यदि आपके लिए कहीं मना लिखा हो तब भी पूछो मत, क्योंकि जब मना ही है तो पूछेंगे क्यों, हम शास्त्र से उल्टा थोड़ी बोलेंगे। और जहां नहीं निषेध है, जैसे उदाहरण के रूप में निम्बार्क संप्रदाय की पुस्तक है एक, उसमें केवल तुलसी की महिमा है और उसके ऊपर तुलसी भी छपी हुई है, तुलसी की महिमा है और तिलक की महिमा है, तिलक धारण करने की, तुलसी तिलक की महिमा। एक प्रश्न आया था, क्या स्त्रियां द्वादश तिलक धारण कर सकती है? तो उस पुस्तक में मना नहीं लिखा, इसलिए मैंने कह दिया कर सकती, क्योंकि यदि निषेध वाक्य लिखे होते, जैसे ये है, ये पुस्तक है निम्बार्क संप्रदाय की, इसमें तुलसी तिलक की ही महिमा है, तो इसमें नहीं लिखा है कि स्त्रियां तिलक धारण नहीं कर सकती, क्योंकि स्त्रियां यदि तिलक धारण नहीं कर सकती तो ये तिलक के बारे में लिखा तो लिखना चाहिए ना कि स्त्रियां ना धारण करें, ये तो सबके लिए लिखा है।
ये लिखा होना चाहिए कि स्त्रियां इसको ना पढ़ें। जब नहीं लिखा है इसका मतलब पढ़ सकती हैं, लगा सकती हैं, सिंपल सी बात। यदि ये दोष होता तो जरूर लिखा होता, इसलिए हम कहते हैं स्त्रियां भी तिलक लगा सकती हैं। हम सुनी हुई बातों पर विश्वास नहीं करते, जो ग्रंथों में लिखा हुआ है उन पर।